हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ mango juice या आम का रस। इसे बनाने के लिए मैं एक बहुत ही सीक्रेट तरीका बताने वाली हूँ और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक का बटन दबाइए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा जिससे मेरे वीडियोस जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें लेना है एक पका हुआ आम और इसे सबसे पहले तो धो लेना है। अच्छे से धोने के बाद फिर इसकी ऊपर की जो स्किन है, इसके छिलके को जो है निकाल देना है। तो आप इसे चाकू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ऊपर के ये छिलके को निकालने के लिए। तो मैं इसे छिलनी से अलग कर रही हूँ, तो इस प्रकार से निकाल देना है। तो ये छिलका अलग करने के बाद इस प्रकार से दिखेगा ये। और अब इसे, इसके जो पल्प है ये, इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में इस प्रकार से निकाल लेंगे। पीसेस में इसलिए निकालना है ताकि क्योंकि इसका juice बनाना है, तो इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट रही हूँ मैं। और इसके बाद जो अंदर का इसका बीज है, इसकी गुठली है, उसे हम अलग कर देंगे। तो इसे मैंने अलग कर दिया है। और अब इन पीसेस को हमें एक मिक्सर जार का जो जूसर वाला जार होता है, मिक्सर के जूसर वाले जार में इसे डाल देना है। तो ये मैंने जूसर ले लिया है, जार ले लिया है और अब इसमें इन टुकड़ों को हम डाल देंगे इस प्रकार से। ये मैंने पूरे डाल दिए हैं, ये थोड़ा चिपक गया है नीचे। तो अब ये, और अब इसमें हमें डालना है शक्कर। तो मैं इसमें करीबन छः चम्मच शक्कर डाल रही हूँ। तो इसमें मैंने ये छः चम्मच शक्कर डाल दी है। इससे ये पर्याप्त मीठा हो जाएगा। तो ये मैंने शक्कर डाल दी है और अब इसे जूसर में, जूसर को चला देंगे मिक्सी में। और ये देखिए अब ये पिस चुका है, आम भी पिस गया है और शक्कर भी अच्छे से पिस चुकी है। तो अब इसमें हमें ऐड करना है दूध। पानी से juice को नहीं बनाना है क्योंकि उससे इतना टेस्ट में, इतना टेस्टी नहीं बनता है वो। तो इसमें दूध ऐड करेंगे। और अब इसमें जो है मेन सीक्रेट, जो juice बनाने का सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स, ये मैं वन फोर टीस्पून इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। इससे जो juice का टेस्ट है ना, वो बिल्कुल बढ़ जाता है। बहुत इतना बढ़िया टेस्ट आता है juice जो है। बिना नमक के जो juice रहेगा ना वो बिल्कुल मीठा मीठा सा बस लगेगा, लेकिन अगर आप उसमें थोड़ा सा नमक मिला देंगे तो वो जो juice है ना बिल्कुल सौंधा सौंधा इतना बढ़िया टेस्ट आता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और उसके बाद मुझे बताइएगा कि आपको juice कैसा लगा इस प्रकार से बनाने से। तो आप एक बार बना के देखिएगा इसे। तो लीजिए, ये juice बनके रेडी है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल के दिखाती हूँ और एक गिलास में भी निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए, मैंने गिलास भी ले लिया है और अब मैं इसे डाल के इसमें दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने गाढ़ा बनाया है। आप चाहें तो इसे पतला करने के लिए इसमें और दूध ऐड कर सकते हैं। ये मैंने इसमें सिर्फ गाढ़ा गाढ़ा इसे बनाया है। बहुत बढ़िया स्वाद आता है इसका। हल्का सा नमक ऐड करना बहुत ज़रूरी है अगर आप स्वादिष्ट आम के juice का आनंद लेना चाहते हैं तो। तो ये बनके आम का रस तैयार है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, मैं इसे टेस्ट करके बताती हूँ। वाओ, बहुत ही लाजवाब बना हुआ है। आप ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइए कि आपने mango juice बनाया तो उसका स्वाद कैसा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।